हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel ideal Dev classes में। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है, हम सामाजिक विज्ञान का जो खंड नागरिकता शास्त्र है, कक्षा आठवीं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का, उसके अभ्यास प्रश्नों को आपको आसान भाषा में समझा रहे हैं, है ना। तो उसी सीरीज़ के तहत बच्चों हम आज आप, आपके लिए एक नया पाठ लेके आए हैं, जिसके हम अभ्यास प्रश्नों को हम आपको आसान भाषा में समझाएंगे। तो चलो बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं। तो आज का अध्याय का नाम है हाशियाकरण से निपटना। किससे निपटना? हाशियाकरण से। इसका पहला प्रश्न है, है ना, इसको थोड़ा सही कर लेते हैं। इसका पहला प्रश्न है, इतिहास में विभिन्न समुदायों ने असमानता तथा भेदभाव का सामना किन रणनीतियों के सहारे किया? इतिहास में बहुत सारे समुदाय हुए जिन जिनके साथ असमानता का व्यवहार या भेदभाव किया जाता था, तो उनने किन रणनीतियों के सहारे इन सबसे क्या की, मतलब इन सब का सामना किया। इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, इतिहास में विभिन्न समुदायों ने असमानता तथा भेदभाव का सामना धार्मिक सांत्वना, यानी जो धर्म के आधार पर हमें सांत्वना मिलती है कि भगवान सब अच्छा कर देगा, उसके सशस्त्र संघर्ष यानी लड़ाई के द्वारा, आत्मपरिष्कार यानी खुद को बेहतर बनाकर, शिक्षा और आर्थिक बेहतरी की रणनीतियों के सहारे हालात को बदलने का प्रयास किया। पहला क्या हो गया कि भगवान सब ठीक कर देगा। दूसरा क्या हो गया, लड़ाई के माध्यम से। तीसरा क्या हो गया, अपने आप को बेहतर बना के। चौथा क्या हो गया, अच्छे ढंग से शिक्षा प्राप्त करके। पांचवा क्या हो गया, ज़्यादा पैसा कमा के। इन सब तरीके से विभिन्न समुदायों ने असमानता तथा भेदभाव का सामना किया। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक दो की तरफ। प्रश्न क्रमांक दो है जो आपसे पूछ रहा है, जनजाति आबादी वाले क्षेत्रों में सामाजिक न्याय को प्रोत्साहित करने हेतु सरकार के द्वारा क्या कदम उठाए गए। ठीक है, जो जनजाति आबादी वाले क्षेत्र हैं ना, तो उनमें सामाजिक न्याय यानी समाज में सब लोग बराबर होंगे, उसको प्रोत्साहित करने के लिए सरकार के द्वारा क्या कदम उठाए गए। इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, सरकार द्वारा निम्नलिखित कदम उठाए गए। पहला है मुफ्त रियायती दरों पर छात्रावास की सुविधा। ठीक है, दूसरा है शिक्षा संस्थानों और सरकारी नौकरियों में दलितों व आदिवासियों के लिए सीटों के आरक्षण का कानून बनाया गया। पहला हो गया क्या कि रियायती दरों पर छात्रावास की सुविधा दी गई। ठीक है, और दूसरा हो गया शिक्षा संस्थानों और सरकारी नौकरियों में दलितों व आदिवासियों के लिए सीटों का आरक्षण का कानून बनाया गया। ठीक है बच्चों, मिलते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की तरफ। प्रश्न क्रमांक तीन आपसे पूछ रहा है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी क्यों बनाया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी दलितों और आदिवासियों के साथ रोजमर्रा में होने वाले दुर्व्यवहार और अपमान पर रोक लगाने के लिए बनाया गया है। काहे के लिए कि जो दलित लोग हैं ना, उनके साथ मतलब आए दिन ये घटनाएं देखने को मिलती थी, किसी उच्च जाति के व्यक्ति ने उन्हें मार दिया या पानी पीने से रोक दिया। इन सबसे इन सब की रोकथाम के लिए अनुसूचित जाति और जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी बनाया गया था।
बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक चार की तरफ बच्चों। प्रश्न क्रमांक चार पूछ रहा है कि एक विशेष समुदाय के लोगों ने रत्नम के रस्म न निभाने के लिए किसे जिम्मेदार माना? इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, एक विशेष समुदाय के लोगों ने रत्नम के रस्म न निभाने के लिए पढ़ाई लिखाई को जिम्मेदार माना। बढ़े प्रश्न क्रमांक पाँच की तरफ। प्रश्न क्रमांक पाँच आपसे पूछ रहा है बच्चों, केंद्र सरकार द्वारा पारित अनुसूचित जनजाति एवं अन्य परंपरागत वन आदिवासी अधिनियम 2006 में क्या क्या प्रावधान है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, केंद्र सरकार द्वारा पारित अनुसूचित जनजाति एवं अन्य परंपरागत वन निवासी अधिनियम 2006 में वन समुदाय को घर के आसपास जमीन, खेती और चराई योग्य जमीन और गैर लकड़ी वन उत्पादों पर उनके अधिकारों को मान्यता दी गई। इस कानून में यह भी कहा गया कि वन एवं जैव विविधता संरक्षण भी वनवासियों के अधिकार में आता है। ठीक है, मतलब जो अनुसूचित जनजाति एवं अन्य परंपरागत वनवासी अधिनियम 2006 था ना, उसके तहत जो वन समुदाय वहाँ रहते थे उनके जो खेती करने का अधिकार हो या वहाँ पे जो बहुत सारे फल निकलते थे या और भी उत्पाद निकलते थे वन से संबंधित, उनमें उनका अधिकार दे दिया गया। साथ ही उन्हें जैव विविधता संरक्षण का भी अधिकार दे दिया गया। बढ़े प्रश्न क्रमांक छः की तरफ। प्रश्न क्रमांक छः आपसे पूछ रहा है कि आरक्षण का कानून लागू करने के पीछे क्या तर्क दिया गया। इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, आरक्षण का कानून लागू करने के पीछे यह तर्क दिया गया कि हमारे जैसे समाज में जहाँ कुछ तबकों को सदियों तक पढ़ने लिखने और नई निपुणताएं हासिल करने के अवसरों से वंचित रखा गया, वहाँ लोकतांत्रिक सरकारों को इन तबकों की सहायता के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए और वह ठोस कदम आरक्षण से बेहतर और कोई नहीं हो सकता था। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, जो निम्न जाति के लोग थे उनको तो आप ये बताइए कि स्कूल में भी बाहर बिठाया जाता था, उनके साथ भेदभाव किया जाता था, उन्हें पढ़ने नहीं दिया जाता था, यहाँ तक कि महिलाओं को भी पढ़ने नहीं दिया जाता था। जब उनके साथ भेदभाव किया गया तो उनको रिजर्वेशन तो बनता है, ताकि जो पिछले इतिहास में उनके साथ भेदभाव हुआ है वो उसकी भरपाई वो अभी कर सकें। ठीक है, बड़े प्रश्न क्रमांक सात की तरफ। प्रश्न क्रमांक सात आपसे पूछता है भारतीय संविधान में अस्पृश्यता को रोकने के लिए कौन कौन से अनुच्छेद हैं और उनमें क्या क्या प्रावधान है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, भारतीय संविधान में छुआछूत को रोकने के लिए अनुच्छेद सत्रह व अनुच्छेद पंद्रह हैं। उनमें से अनुच्छेद सत्रह में छुआछूत का उन्मूलन किया गया है और अनुच्छेद पंद्रह में भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का विरोध किया गया है। कौन कौन से अनुच्छेद थे? सत्रह व पंद्रह। सत्रह में छुआछूत का खत्म किया गया और पंद्रह में किसी भी धर्म, लिंग या नस्ल के आधार पर भेदभाव का, ठीक, कि कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं कर सकता। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की तरफ बच्चों। प्रश्न क्रमांक आठ जो है वो आपसे पूछ रहा है कि हाशियाई तबकों ने, हाशियाई तब क्या पूछ रहा है बच्चों, एक बार देखते हैं फिर से, कि हाशियाई तबकों ने मौलिक अधिकारों का इस्तेमाल किन तरीकों से किया। तो इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, हाशियाई तबकों ने मौलिक अधिकार का इस्तेमाल दो तरीकों से किया। पहला, अपने मौलिक अधिकारों पर जोर देकर उन्होंने सरकार को अपने साथ हुई अन्याय पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया, और दूसरा, उन्होंने इस बात के लिए दबाव डाला कि सरकार इन कानूनों को लागू करे। ठीक है, जो हाशियाई तबके थे ना, उन्होंने मौलिक अधिकार का इस्तेमाल कैसे किया? उन्होंने ये बताया कि उन्होंने अपने साथ हुई अन्याय पर किसका ध्यान आकर्षित किया? सरकार का। और दूसरा ये बोला कि इन मतलब उन्होंने सरकार के ऊपर दबाव डाला कि आप कानून लागू करो ताकि हमारे जो अधिकार हैं उनका कोई हनन ना कर सके। ठीक है बच्चों, आया समझ?
तो इस हाशियाकरण वाले पाठ में इतने ही प्रश्न उत्तर थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये प्रश्न उत्तर अच्छे समझ में आए होंगे। यदि आप इसमें कुछ सुधार चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, या यदि आपको हमारे एक्सप्लेन करने का तरीका अच्छा लगता है तो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। और इस वीडियो लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, और ideal classes YouTube channel subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन के बटन दबा दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप मन लगाकर पढ़ाई कीजिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। Okay student.